हेलो दोस्तों, Pradhan Mantri Awas Yojana के अंतर्गत जो Home Loan में subsidy मिल रही है उसमें लोगों को कई दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। कई लोग ऐसे हैं जिनको अपनी subsidy का एप्लीकेशन आईडी टाइम पे नहीं मिल रहा। कई लोग ऐसे हैं जिनकी subsidy की प्रोसेस कोई पर्टिकुलर स्टेज पे बहुत टाइम के लिए रुक गई है। कई लोग ऐसे हैं जिनको उनकी Bank या एनबीएफसी कोई भी प्रॉपर जवाब नहीं दे रही है। तो ऐसे सिनारियो में लोग पूछते हैं कि मुझे complaint करनी है, तो complaint करें तो किसे करें। हम लोग सबसे पहले ये देखेंगे कि Bank में complaint की क्या प्रोसेस होती है, उसके बाद हाउसिंग फाइनेंशियल कंपनीज में complaint की क्या प्रोसेस फॉलो की जाती है, और Pradhan Mantri Awas Yojana स्पेसिफिक अगर आपको complaint करनी है तो आपको किन किन चीजों का ध्यान रखना है वो भी हम लोग आखिरकार देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों हम लोग देखते हैं कि अगर आपने कोई Bank से Home Loan ले रखा है और वहां पर आपको complaint करनी है तो आपको क्या करना चाहिए। अगर दोस्तों आपने कोई भी Bank से Home Loan ले रखा है और आपको कोई भी complaint करनी है तो उसका लेवल वन ये होता है कि आपको आपकी Bank को ही complaint करनी होती है। तो वहां पर Bank में आपको किस तरीके से complaint करनी चाहिए दोस्तों, Bank में complaint करने की तीन मेथड होती है। सबसे पहले तो आप अपनी Bank को जो कस्टमर केयर सेंटर होता है वहां पर आप कॉल करके आप वहां पर complaint दर्ज करा सकते हो। पहला मेथड ये होती है। दूसरी मेथड ये होती है कि आप अपने रजिस्टर्ड मेल आईडी में से आपकी Bank को वहां पर complaint मेल कर सकते हो। और कई Bank ऐसी होती है जिनके वेब पोर्टल होते हैं और वो पोर्टल में जाके आप वहां पर complaint कर सकते हो। तो ये सबसे पहला लेवल होता है कि जहां पर आपको अपनी Bank को ही सबसे पहले अप्रोच करना होता है। लेकिन दोस्तों मानिए कि आपको आपकी Bank प्रॉपर जवाब नहीं देती तो आपको क्या करना है, तो आपको लेवल टू पे complaint करनी है। और लेवल टू पे दोस्तों आता है प्रिंसिपल नोडल ऑफिसर। दोस्तों ये जो प्रिंसिपल नोडल ऑफिसर्स होते हैं Bank के, वो Bank के ही एम्प्लॉय होते हैं और वो लेवल टू पे आपकी complaint को रिजोल्व करते हैं। और मानिए कि अगर आपको लेवल टू पे भी आपको प्रॉपर जवाब नहीं मिला तो लेवल थ्री पे दोस्तों आप complaint कर सकते हो। और लेवल थ्री पे आता है बैंकिंग ओम्बड्समैन। लेवल थ्री पे दोस्तों हमने देखा है कि 80% जो complaint होती है वो ऑलमोस्ट रिजोल्व हो जाती है। ये जो बैंकिंग ओम्बड्समैन होते हैं वो जो एम्प्लॉय होते हैं उसे आरबीआई रिक्रूट करता है, ये Bank का एम्प्लॉय नहीं होता। और यहाँ पर कोई भी बैंकिंग ओम्बड्समैन के पास दोस्तों मिनिमम सात साल का बैंकिंग एक्सपीरियंस होना बहुत ही जरूरी होता है। तो ये लेवल थ्री है कि अगर आपको Bank जवाब ना दे तो आप प्रिंसिपल नोडल ऑफिसर को अप्रोच करो, वहां पर अगर आपको प्रॉपर जवाब नहीं मिलता तो आप बैंकिंग ओम्बड्समैन को अप्रोच कर सकते हो जो आरबीआई का एम्प्लॉय होता है। और अगर आपको लेवल थ्री पे भी अगर दोस्तों आपको complaint की प्रॉपर रेजोल्यूशन नहीं मिलता, अगर आपको प्रॉपर आपकी complaint का जवाब नहीं मिलता तो आप लेवल फोर पे complaint कर सकते हो, जिसको बोलते हैं एपेलेट अथॉरिटी। ये जो एपेलेट अथॉरिटी होती है दोस्तों वो बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेज होता है। तो यहां पर आरबीआई के जो डेप्यूटी जनरल मैनेजर होते हैं उनकी अंडर में ये एपेलेट अथॉरिटी आती है।
और यहाँ पर एपेलेट अथॉरिटी ये बहुत ज्यादा चांसेस होता है कि आपको आपकी complaint का यहाँ पर रेजोल्यूशन मिल ही जाता है। और दोस्तों अगर आपको ऐसा लगता है कि एपेलेट अथॉरिटी ने भी आपकी बात नहीं मानी, आरबीआई के जो अलग-अलग लेवल था, बैंकिंग ओम्बुड्समैन और एपेलेट अथॉरिटी, वो दोनों में से किसी ने भी आपकी बात नहीं मानी, तो दोस्तों आप आरबीआई के अगेंस्ट में भी complaint कर सकते हो। और उसको लेकर के पांचवा लेवल आता है जिसको बोलते हैं CEP cell, consumer education and protection cell. दोस्तों ये जो पांचवा लेवल होता है वहां पर आप आरबीआई के अगेंस्ट में भी complaint कर सकते हो। तो दोस्तों ये पूरी चैनल होती है, आप डायरेक्ट सीधा सीईपी सेल को complaint नहीं कर सकते, आप डायरेक्ट सीधी एपेलेट अथॉरिटी को complaint नहीं कर सकते, आपको एक के बाद दूसरे लेवल पे जाना होता है। और बैंकिंग की लैंग्वेज में दोस्तों इसको ग्रीवियंस रिड्रेसल मैकेनिज्म बोलते हैं। तो दोस्तों ये तो हमने देखा कि अगर आपकी Home Loan कोई Bank में चल रही है तो आपको किस तरीके से complaint करनी चाहिए। लेकिन अब हम लोग देखते हैं कि अगर आपकी Loan हाउसिंग फाइनेंस कंपनी या तो कोई नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज में चल रही है तो यहां पर आपको किस तरीके से complaint करनी चाहिए। तो यहां पर भी दोस्तों सबसे पहले आपको किसको अप्रोच करना है, अपनी एनबीएफसी को अप्रोच करना है, यानी कि जो भी नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी से आपने Home Loan ले रखा है उसी को सबसे पहले अप्रोच करना है। फॉर एग्जाम्पल आपने डीएचएफएल से Loan लिया है, इंडिया बुल से Loan लिया है, या HFC लिमिटेड से Loan लिया है, आदित्य बिरला या कोई भी ऐसी हाउसिंग फाइनेंशियल कंपनी जहां से आपने दोस्तों Home Loan लिया है, सबसे पहले दोस्तों आपको वहां पर ही अप्रोच करना है। और अगर आपकी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी की जहां से आपने Loan ले रखा है वो अगर आपको प्रॉपर जवाब नहीं देती तो आपको लेवल 2 पे complaint करनी है। और लेवल 2 पे आते हैं बिजनेस हेड, यानी कि जहां से भी आपने Loan ले रखा है उनके जो बिजनेस हेड है दोस्तों उनको आपको complaint करनी है। और बिजनेस हेड भी अगर आपको प्रॉपर जवाब नहीं देते तो आपको दोस्तों लेवल 3 पे complaint करनी है। और लेवल 3 पे आते हैं एमडी या सीईओ। फॉर एग्जाम्पल दोस्तों आपने HFC लिमिटेड से Loan ले रखा है तो आपको HFC लिमिटेड के एमडी या सीईओ को आपको डायरेक्ट मेल करना है। लेकिन दोस्तों वो मेल आपको तब करना है जब आपको लेवल 1 या लेवल 2 पे जवाब नहीं मिलता, तभी जाके दोस्तों आपको लेवल 3 पे यहां पर complaint करनी है। तो हमने ये देखा कि Bank में किस तरीके से complaint करनी है, हमने ये देखा कि एनबीएफसी में किस तरीके से complaint करनी है। अब हम लोग दोस्तों ये देखते हैं कि PMAY यानी कि Pradhan Mantri Awas Yojana स्पेसिफिक complaint किस तरीके से करनी है। तो यहां पर दोस्तों एक चीज को अच्छे से समझना बहुत ही जरूरी होता है कि PMAY में यानी कि Home Loan की subsidy में NHB की यानी कि नेशनल हाउसिंग Bank की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है। और कहीं ना कहीं आपकी Loan Bank में चल रही हो या एनबीएफसी में चल रही हो, लेकिन अगर आपको अपनी complaint का प्रॉपर रेजोल्यूशन जो हमने आगे आपको जो लेवल्स बताए वहां पर आपको नहीं मिल रहा है, तो उसके साथ साथ आपको दोस्तों NHB में भी complaint जरूर से करनी है।
और NHB में कंप्लेन करने का सबसे पहला लेवल दोस्तों कौन सा है? तो हम लोग सबसे पहला लेवल देखते हैं Bank या एनबीएफसी। जी हाँ, जैसे कि हमने बोला कि कोई भी कंप्लेन आपको सबसे पहले तो अपनी Bank में या अपनी एनबीएफसी में ही करनी है। कई लोग हमें मेल करते हैं कि हमने NHB को डायरेक्ट मेल किया है लेकिन NHB हमें कोई जवाब नहीं दे रहा है। आपको कोई भी जवाब नहीं देगा NHB। कब? जब तक आपने अपनी पहली कंप्लेन अपनी Bank या एनबीएफसी को नहीं की। दोस्तों यहां पर एक चीज को अच्छे से समझना बहुत ही जरूरी है कि जब आप अपनी Bank और एनबीएफसी को कंप्लेन करते हो उसके बाद आपको 30 दिन तक वेट करना है। 30 दिन तक। अगर आपको 30 दिन तक कोई भी प्रॉपर जवाब नहीं मिलता तो आपको जो आपकी Bank की जो प्रोसेस थी कंप्लेन की वो और जो आपकी एनबीएफसी की कंप्लेन की प्रोसेस थी उसको तो आपको अच्छे से फॉलो करना ही है, लेकिन साथ-साथ यहां पर आपको लेवल 2 पे जाना है। जी हां दोस्तों, आपको लेवल 2 पे यहां पर NHB का जो आता है कंप्लेन रिड्रेसल सेल, जिसको बोलते हैं सीआरसी, तो आपको 30 दिन के बाद अपनी कंप्लेन का प्रॉपर जवाब ना मिलने के 30 दिन बाद आपको सीआरसी यानी कि कंप्लेंट रिड्रेसल सेल पे कंप्लेन करनी है। और ये जो NHB का सीआरसी होता है उसकी लिंक दोस्तों हमने ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको दी है। आप वो लिंक पे जाके आप डायरेक्ट वहां पर ऑनलाइन भी वहां पर कंप्लेन कर सकते हो। और अगर आपको ऑनलाइन इतना ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं लग रहा है तो आप में आप वहां पर फॉर्म भी डाउनलोड करके उसको भर के भी आप पोस्ट भी कर सकते हो NHB को। तो आपको आपकी Bank की जो कंप्लेन की प्रोसेस होती है उनका जो एक के बाद एक लेवल आता है उसको भी आपको वहां पर प्रोसेस चालू रखनी है। और उसके साथ साथ दोस्तों 30 दिन बाद आपको यहां पर NHB के जो सीआरसी होता है वहां पर कंप्लेन करनी है। और अगर दोस्तों आपको NHB का कंप्लेन रिड्रेसल जो सेल है वो भी अगर आपको प्रॉपर जवाब यहां पर नहीं देता अपनी Pradhan Mantri Awas Yojana से जुड़ी आपकी कंप्लेन का, तो आप दोस्तों लेवल 3 पे जा सकते हो। और लेवल 3 को यहां पर बोलते हैं चीफ ग्रीवियंस रिड्रेसल ऑफिसर। दोस्तों ये जो चीफ ग्रीवियंस रिड्रेसल ऑफिसर होते हैं उनकी भी बहुत ही महत्वपूर्ण यहां पर भूमिका होती है। कई बार ऐसा होता है कि NHB का जो सीआरसी सेल होता है उसके पास बहुत सारी कंप्लेन आती है, तो हो सकता है कि आपकी कंप्लेन में कुछ इंपॉर्टेंट चीजें वो अगर मिस कर दे और आपका आपकी कंप्लेन का अगर वहां पर आपको प्रॉपर रेजोल्यूशन नहीं मिलता तो आप यहां पर चीफ ग्रीवियंस रिड्रेसल ऑफिसर को दोस्तों आप यहां पर कंप्लेन कर सकते हो। लेकिन मानिए कि आपको यहां पर लेवल 3 पे भी आपको पूरा जस्टिस नहीं मिला तो आपको क्या करना चाहिए? तो दोस्तों आपको लेवल 4 पे आप जा सकते हो और जिसको बोलते हैं चेयरमैन या एमडी ऑफ NHB।
जी हाँ दोस्तों, यहाँ पर आप NHB के चेयरमैन या एमडी को भी आप कंप्लेन कर सकते हो, लेकिन यहाँ पर आप याद रखिएगा कि आपको डायरेक्ट चेयरमैन को कंप्लेन नहीं करनी है। आपको आपकी Bank ने एप्लीकेशन आईडी नहीं भेजा तो आप कल जाके अपनी रजिस्टर्ड मेल आईडी में से डायरेक्ट एमडी को मेल कर दोगे तो आपको जवाब नहीं मिलेगा। आपको सबसे पहले ऊपर के लेवल फॉलो करने हैं और ऊपर के लेवल पे एक लेवल, दूसरे लेवल, तीसरे लेवल पे दोस्तों यहाँ पर अभी आपको अपनी कंप्लेंट का रेजोल्यूशन नहीं मिलता, तभी जाके दोस्तों आप यहाँ पर लेवल फोर पे कंप्लेन कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पर इस चीज़ को हम लोग अगर समराइज करें तो हम लोग बोल सकते हैं कि अगर आपने अपनी Home Loan Bank से ली है तो आपको Bank की जो कंप्लेन की प्रोसेस है उसे फॉलो करनी है। हाउसिंग फाइनेंस कंपनी या नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनी से आपने कोई Home Loan ली है तो उसकी प्रोसेस को फॉलो करनी है और साथ साथ अपनी पहली कंप्लेन के 30 दिन बाद दोस्तों अगर आपको अपनी कंप्लेन का प्रॉपर रेजोल्यूशन नहीं मिलता तो साथ साथ दोस्तों आपको यहां पर NHB के कंप्लेन रिड्रेसल सेल पे कंप्लेन करनी है और उसके बाद यहां पर आपको चीफ ग्रीवियंस रिड्रेसल ऑफिसर और चेयरमैन ऑफ NHB तक आप अपनी कंप्लेन कर सकते हो। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करना ना भूलिएगा। जल्द ही मिलते हैं।